दोस्तों नमस्कार, मैं हूँ प्रकाश चंद शुक्ला, PC Nursery के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आपके सामने ये जो मैं पौधा लेके आया हूँ, इसको सदाबहार के नाम से जाना जाता है, इसी को periwinkle भी कहते हैं और इसी, इसी को Catharanthus roseus भी कहते हैं। भारतवर्ष में लगभग ये पौधा हर जगह देखने को मिलता है। ज़्यादातर पार्क जो होते हैं, गार्डन होते हैं, वहाँ अक्सर आप इसको घूमते समय देखे होंगे आप। तो इस पौधे के बहुत ज़्यादा औषधि गुण आयुर्वेद में बताए गए हैं और जो मॉडर्न मेडिकल साइंस है, फार्माकोलॉजी है, उसने इसके बारे में काफ़ी रिसर्च किया है और जितने रिसर्च पेपर इसके बारे में मिलते हैं वो या तो इसका जो फ़ायदा है या तो शुगर के जो पेशेंट हैं, शर्करा रोग से जो पीड़ित हैं उसमें फ़ायदा देखा गया है और कैंसर के जो मरीज़ हैं उसमें सर्वाधिक मात्रा में इसका प्रयोग किया जाता है। यदि हम बात करें इस पौधे को आप तैयार कैसे कर सकते हैं, तो एक तो सीड से भी इसके पौधे तैयार किए किए जा सकते हैं, लेकिन जो सबसे अच्छा मेथड है इसको तैयार करने के लिए उसकी टिप कटिंग होती है। जैसे ये पौधा आप देख रहे हैं, इस पौधे की क्या करना है, आपको नया पौधा तैयार करना है तो यहाँ से आप इसको सिकेटियर से या कैंची से काट दीजिए यहाँ, और इसको काटने के बाद इसको पानी में आप डालिए। जब पानी में बेस नीचे निचले भाग को आप डालेंगे, पानी भिगो देंगे और उसको क्या करना है, रूटेक्स पाउडर मार्केट में आता है, रूटिंग जो हार्मोन होता है उसमें उसको डिप करेंगे आप, टच करेंगे पाउडर को तो उसमें पाउडर लग जाएगा निचले पोर्शन में। इसके बाद इसको आप मिट्टी खाद तैयार करके पॉलीथीन में भर लें और इसको डिप करके उसमें लगा दें। तीन से चार हफ्ते में इसमें जड़ें आने शुरू हो जाती हैं और नई पत्तियां भी आनी शुरू हो जाती हैं, तो इसको उगाना बहुत आसान होता है। यदि आप किसी जगह में काफ़ी फ्लावर्स ग्रुप में लगाना चाहते हैं, सफ़ेद फ्लावर्स लगाना चाहते हैं, तो ग्रुप में कई पौधे, लगभग बीस से तीस पौधे यदि आप लगा देते हैं तो बहुत सुंदर वो जगह दिखता है। तो इसको ग्रो करना बहुत आसान होता है और पूरे वर्ष भर इसमें फ्लावर्स आते हैं, इसीलिए इसका नाम सदाबहार भी है। जितने रिसर्च पेपर इसके बारे में मुझे मिले हैं तो उसमें और भी अभी रिसर्च की भी आवश्यकता है, ज़रूरत है, लेकिन जितना भी रिसर्च इसके बारे में अभी तक हुआ है वो बहुत अच्छा रिसर्च है, क्योंकि शुगर में जितने अलग-अलग पेशेंट मुझे मिले हैं उन्होंने बताया है कि हमें फ़ायदा देखा गया है इसका, इसके सेवन करने के बाद से। तो आप इसको बहुत आसानी से अपने घरों में आप उगा सकते हैं। तो PC Nursery में हम इसके पौधे लगातार तैयार भी कर रहे हैं और चूँकि जो ये सफ़ेद प्रजाति होती है जिसमें सफ़ेद फ्लावर्स आते हैं, ये दुर्लभ होती है, हर जगह नहीं मिलती है, तो इनको मैं ग्रो कर रहा हूँ। सर्वाधिक जो देखा गया है जो औषधि गुण होते हैं वो सफ़ेद Catharanthus में ही होते हैं। तो आप इनको अपने गमलों में उगाएं, घरों में उगाएं और इनके औषधि गुणों का आप लाभ लें। जो लोग लैंडस्केप गार्डनिंग का काम करते हैं तो किसी क्षेत्र में यदि आपको सफ़ेद वाइट बॉर्डर देना है, फूलों का, फ्लावर्स का वाइट बॉर्डर देना है और आप चाहते हैं कि वहाँ परमानेंट फ्लावर्स खिलते रहें, बार बार हमें सीजनल फ्लावर विंटर वाले या समर वाले ना लगाने पड़े, तो इसकी श्रृंखला श्रृंखला आप आसानी से लगा सकते हैं, सफ़ेद वाले की और गुलाबी वाले की। तो लगा देंगे तो साल भर फूल आपको मिलते रहेंगे। ये भी देखा गया कि जिस क्षेत्र में periwinkle होता है, चूँकि टर्पिनॉइड वगैरह कई सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स भी इसमें पाए जाते हैं, जिसके कारण मक्खी मच्छर भी उस क्षेत्र में कम आते हैं। तो PC Nursery में इन पौधों को हम तैयार कर रहे हैं, आप इनको आसानी से यहाँ से ले जा सकते हैं और गार्डन में आप इन पौधों को लगाएं। आपको ये जानकारी कैसी लगी हमारे कमेंट सेक्शन में बताएं और PC Nursery के यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियोज़ को लाइक करें। बहुत बहुत धन्यवाद।